ध्यान से सुनने में आने वाली रुकावटें। Barriers of active listening. किसी भी काम की पूरी जानकारी लेते और उसे समझाते वक्त ध्यान से सुनने की तकनीक बहुत महत्वपूर्ण होती है। कार्यस्थल पर हो या किसी सभा में, वक्ता जो भी बोल रहा है उसे सुनकर समझ लेना अपेक्षित होता है। फिर भी ऐसी कोई चीज नहीं होती जिसमें कोई रुकावट नहीं होती। ध्यान से सुनने की प्रक्रिया भी इससे अनछुई नहीं है। ध्यान से सुनने में मुख्यतः दो तरह की रुकावटें आ सकती हैं। एक, प्रत्यक्ष रुकावट और दो, अप्रत्यक्ष यानी मानसिक रुकावट। हम सबसे पहले प्रत्यक्ष रुकावट के बारे में समझ लेते हैं। बहुत आवाज। दो लोग अगर आपस में बात कर रहे हों और आसपास बहुत आवाजें हो रही हों तो जो बोला जा रहा है वो सुनाई ही नहीं देगा, उसे समझ नहीं सकते। बहुत सारी आवाजें एक साथ कान पर पड़ने से उसमें दिया गया वास्तविक संदेश दिमाग समझ नहीं सकता, उसका मतलब भी नहीं समझ सकता। इसलिए आसपास होने वाली कई सारी आवाजें ध्यान से सुनने की प्रक्रिया में अहम रुकावट बन सकती है। नीची आवाज में या जोर से बोलना। जो वक्ता बोल रहा है वो अगर बहुत ही नीची आवाज में बोल रहा हो तो ध्यान से सुनने की चाहे कितनी भी इच्छा हो तब भी वो पूरी नहीं हो सकती। जब वक्ता जोर से बोल रहा हो तब भी ऐसा ही हो सकता है। जोर से किया गया भाषण कर्कश लगता है, इससे कोई नई जानकारी या आनंद नहीं मिलता और कुछ समय में श्रोता विचलित होने लगता है। बिगड़े उपकरण। संवाद सिर्फ आमने-सामने बात कर रहे दो व्यक्तियों में होता है ऐसा नहीं, बल्कि एक बड़े से समूह के सामने जनसंवाद हो सकता है। दो या उससे ज्यादा लोगों के साथ फोन द्वारा किया गया संवाद हो सकता है। ऐसे समय में अपनी आवाज सुनने वालों तक पहुंचने के लिए कुछ यांत्रिक उपकरणों की जरूरत होती है, जैसे कि माइक, स्पीकर, फोन पर संभाषण होता है। इसमें से कोई भी यांत्रिक उपकरण अगर बिगड़ जाए तो आवाज सामने वाले व्यक्ति तक पहुंचने में रुकावट निर्माण हो सकती है।
बार बार ध्यान विचलित होना। संवाद किसी भी स्वरूप में हो रहा हो, लेकिन उसमें किसी न किसी प्रकार से वक्ता और श्रोता में से किसी का भी ध्यान बार बार विचलित हो जाए तो ध्यान से सुनने में कठिनाई आती है। संवाद में किसी तरह की कठिनाई आना भी एक रुकावट है, जैसे कि बार बार सवाल पूछे जाना, मोबाइल पर आने वाले नोटिफिकेशंस, बाहर चल रहा संगीत या अनावश्यक आवाज, इन सब चीजों से ध्यान विचलित हो सकता है। वातावरण और परिस्थिति। ध्यान से सुनना यह संवाद की एक प्रक्रिया है। इसमें वक्ता और श्रोता दोनों शामिल होते हैं। वक्ता की बातें सुनने के लिए उसकी ओर पूरा ध्यान केंद्रित करना जरूरी होता है, लेकिन श्रोता और वक्ता में से कोई भी अच्छी स्थिति में ना हो, जैसे कि उनके खड़े रहने या बैठने के लिए ठीक जगह ना हो, तो ये मुश्किल हो सकता है और श्रोता या वक्ता विचलित होकर बोलने को अनसुना कर देंगे। यही नियम वातावरण के लिए लागू होता है। संवाद की जगह पर बहुत गर्मी, ठंड या आसपास फैली हुई दुर्गंध की वजह से ध्यान से सुनने की प्रक्रिया में रुकावट आ सकती है। जरूरत से ज्यादा जानकारी देना या श्रोता को उसमें रुचि न होना। वक्ता और श्रोता इन दोनों में संवाद होने के लिए जो तत्व होता है वो होता है विषय। मेरे सामने बैठे हुए श्रोता की उम्र क्या है, वो स्त्री है या पुरुष, वो समाज के किस वर्ग से आता है, इसके बारे में बिना कुछ मालूम किए अगर जानकारी देते रहें तो उसे सुनने में किसी को कोई रुचि नहीं होगी। अर्थात ध्यान से सुनना तो दूर, सुनने की प्रक्रिया तक पूरी नहीं हो सकती। अब हम देखते हैं कि कौन-कौन सी अप्रत्यक्ष यानी मानसिक रुकावट हो सकती है। तबीयत या शारीरिक स्वास्थ्य। कोई भी काम करने से पहले उसके लिए शारीरिक स्वास्थ्य ठीक होना जरूरी होता है। अर्थात ध्यान से सुनने के लिए भी सुनने की प्रक्रिया सिर्फ कान से नहीं होती। संदेश समझ लेना, चेहरे के हाव भाव, बोलने का तरीका, बोलने से झलकने वाली भावना, इससे उस संदेश का सही मतलब लगाना ही ध्यान से सुनना होता है। लेकिन कभी-कभी शारीरिक स्वास्थ्य ठीक ना हो तो संवाद में ध्यान एकाग्र करना मुश्किल हो जाता है। ये एक मानसिक रुकावट है। ध्यान विचलित होना।
ये कारण कुछ जाना पहचाना लग रहा होगा, शहर हो या ग्रामीण इलाका, ध्यान केंद्रित न होने के कई सारे कारण हैं और हम उन कारणों के साथ जीते हैं। व्हाट्सएप पर या सोशल मीडिया पर आने वाला कोई नोटिफिकेशन भी ध्यान विचलित करने के लिए काफी होता है। ध्यान विचलित होने के लिए इसके अलावा भी अन्य कारण हो सकते हैं जो ध्यान से सुनने की प्रक्रिया में मानसिक रुकावट हो सकती है। डर और हीन भावना। डर भयभीत होने से निर्माण होता है। हीन भावना का मतलब है कि कोई चीज मैं कर ही नहीं सकता, ये बात हम खुद ही अपने मन में ठान लेते हैं। व्यक्तित्व का यह पहलू कभी भी किसी भी बात के लिए फायदेमंद साबित नहीं होता। सुनने का मुख्य उद्देश्य जानकारी हासिल करना, ज्ञान पाना, मनोरंजन आदि होता है, लेकिन किसी डर या हीन भावना के होने से वो उद्देश्य सफल नहीं हो पाता। व्यक्तिगत स्वभाव। वक्ता से शायद बहुत ज्ञान और जानकारी मिल रही हो या मनोरंजन हो रहा हो, लेकिन उसे स्वीकार करने की इच्छा ही अगर श्रोता में न हो तो इसे श्रोता के स्वभाव का दोष कहा जाता है। किसी भी नई जानकारी और ज्ञान को स्वीकृत न करने का रवैया या मुझे इससे ज्यादा ज्ञान है या मुझे ही सब ज्ञान है, ये स्वभाव दोष किसी को भी सफलता के मार्ग पर साथ नहीं देता। पूर्व धारणा। किसी वक्ता के बारे में हमारे मन में कुछ मिथक होते हैं। वो वक्ता ऐसे ही बात करेगा, वो सकारात्मक बातें करता है या नकारात्मक बातें करता है, मुझे ये पता है। इसी को पूर्वधारणा कहते हैं। ये एक अप्रत्यक्ष या मानसिक रुकावट हो सकती है।